Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ पनीर की ऐसी सब्ज़ी की रेसिपी जो झटपट बन जाती है और इसका जो टेस्ट है ना, आपने अभी तक जितना भी तरह की पनीर की सब्ज़ी बनाई होगी या खाई होगी ना, टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा। आप इसे अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर आपको चाहिए दो शिमला मिर्च, चार टमाटर आपको चाहिए मीडियम साइज़ के। अब सबसे पहले हम शिमला मिर्च को कट कर लेते हैं। इसका जो बीज वाला पोर्शन है उसे आप इस तरीके से अच्छे से क्लीन कर देना और आपको इसे थोड़ा सा बड़े बड़े पीसेस में कट करना होता है इस तरीके से। अभी ऐसे कर लेंगे और यहाँ पर टमाटर को भी ऊपर से एजेस से थोड़ा सा कट करके और इससे भी आपको रफली कट करना होता है, जैसे हमने शिमला मिर्च को किया था, थोड़ा सा बड़े बड़े पीसेस में। तो सभी टमाटर को भी हम इसी तरीके से कट करके तैयार कर लेंगे। अब लिया है हमने यहाँ पर 200 ग्राम पनीर। तो सिंपली पनीर को भी आपको थोड़ा सा बड़े बड़े पीसेस में कट करना होगा। तो यहाँ पर ये चीज़ें हमने 200 ग्राम पनीर के हिसाब से ली है। आप जितना अपने घर पर बनाएं उस हिसाब से ले सकते हैं, इतना आपको पनीर का साइज़ रखना है। तो चीज़ें तैयार है। अब आपको कढ़ाई में लेना है दो चम्मच ऑयल और इसे आप गर्म होने देना। इसमें डालना आधा चम्मच जीरा, साथ में जाएगी इसमें एक दालचीनी की स्टिक और फ्लेम को आप रखना लो टू मीडियम और इसे आप भुनने देना। तो यहाँ पर ये भुनकर तैयार है। इसमें डाल देंगे हम ये शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को ना एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेना। इससे क्या होता है, इसका जो मॉइस्चर होता है ना वो ड्राई हो जाता है। और यदि आप इस सब्ज़ी में प्याज डालना चाहते हैं तो शिमला मिर्च से पहले आप प्याज इसमें डाल देना और प्याज को भी जैसे हमने शिमला मिर्च को किया है ना, इसी तरीके से उसको कट करके तैयार करना। अच्छा, जैसे हमने यहाँ पर दो शिमला मिर्च लिए हैं, आप चाहे तो तीन भी ले सकते हैं यदि आपको थोड़ा ज़्यादा शिमला मिर्च पसंद है तो। और आप 200 की जगह 250 ग्राम पनीर में भी इतनी चीज़ों को बना सकते हैं। यहाँ पर इसमें डाल देते हैं ये टमाटर। आपको क्या करना है, इसमें ना हमने एक बड़ा टमाटर लिया था जिसे हमने मिक्सी में पीस लिया था, वो प्यूरी आप इसमें डाल देना। अब यहाँ पर आपको सब्जियों को ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको इसे मिक्स करना है और फिर आप इसको ढककर पकाना और तब तक पकाना जब तक कि ऑयल इससे सेपरेट नहीं हो जाता है। ध्यान रखना टमाटर शिमला मिर्च ओवर कुक नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पर ये देखिए ऑयल इससे सेपरेट हो गया है और ये शिमला मिर्च और टमाटर भी पककर तैयार हो गए हैं। आपको क्या करना है, फ्लेम को भी आप लो कर देना। इसमें हम ड्राई मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच Haldi Powder और आधा चम्मच इसमें जाएगा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच इसमें जाएगा Kitchen king masala और एक ही चम्मच इसमें आपको डालनी है Kasuri methi और यहाँ पर आप घर की मलाई ले लेना तो चार चम्मच आपको लेनी है घर की मलाई। और आप चाहें तो इसकी जगह क्रीम भी ले सकते हैं, वो भी आप चार चम्मच लेना। बट क्रीम जो होती है वो आपको बाहर से लानी पड़ेगी और मलाई घर पर अवेलेबल होती है। टेस्ट सेम आएगा, बल्कि आप मलाई से बनाओगे ना तो ये थोड़ा सा लाइट बनता है। अब मलाई या क्रीम डालने के बाद में आपको इसे लगातार चलाना है। फ्लेम को आप मीडियम टू हाई कर देना और तब तक चलाना है जब तक कि इसमें बबल्स नहीं बन जाते। अच्छा, मलाई को ना फेंट कर नहीं डालना, आप ऐसे ही डाल सकते हो, चाहे तो थोड़ा सा मिक्स करके उसको डाल सकते हो। और बस आपको इतने तक पकाना है कि इसमें बबल्स बन जाने चाहिए। अब इसमें आपको डाल देना है ये पनीर, साथ ही इसमें आप डाल देना स्वाद अनुसार नमक। और बस सिंपली आपको इसे अच्छे से मिक्स करना है और इसे अब बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो यहाँ पर आप इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद में फ्लेम को लो कर देना। इसमें डालना आप आधा चम्मच Garam masala, साथ में इसमें जाएगी एक चम्मच चीनी। बहुत ही हल्का माइल्ड मीठापन का टेस्ट बहुत ही हल्का होता है जो कि अच्छा लगता है। अगर नहीं पसंद हो ना तो आप इसे स्किप कर देना। और आप एक बार चाहे थोड़ी सी सब्ज़ी में ये चीनी वाला करके देखना, आपको वो ज़्यादा पसंद आएगी। बाकी ये आपकी चॉइस है। अब यहाँ पर अच्छे से मिक्स करने के बाद में आप इसको ढककर दो तीन मिनट के लिए पकाना। देखिए ये सब्ज़ी बाद में यदि आपको लगता है कि इसकी ग्रेवी थिक हो गई है तो मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ। आप इसको थोड़ा ग्रेवी वाला करने के लिए इसमें आधा कप जितना दूध इसमें डाल सकते हैं, जिस हिसाब से आपको चाहिए, या फिर उससे कम भी डाल सकते हैं, क्योंकि ठंडा होने के बाद थोड़ा सा थिक तो ये हो ही जाती है। तो यहाँ पर ये हमारी पनीर की सब्ज़ी बनकर हो गई है तैयार। इसे हम सर्व कर लेते हैं। आप इसे लच्छा पराठा, नॉर्मल पराठा, नान के साथ में खा सकते हैं। टेस्ट बहुत पसंद आएगा, ज़रूर ट्राई करना। फटाफट से बनने वाली सब्ज़ी है ये। ये मेरी गारंटी है कि आप होटल और रेस्टोरेंट जाना भूल जाएंगे। तो यहाँ पर पनीर की सब्ज़ी तैयार है। पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलना। Thank you.